आप ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हो, B com कर रहे हो, B com ऑनर्स कर रहे हो या फिर ca foundation के स्टूडेंट हो, तो बहुत मजा आएगा छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को। और बहुत मतलब कहते हैं ना कि जो कॉन्सेप्ट है, कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन को सॉल्व करना तो चाहते हैं लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर ना होने की वजह से क्वेश्चन ठीक से सॉल्व नहीं होता। तो मैं आपको ऐसे आसान, अ, जो तरीके हैं वो बताने वाला हूं कॉन्सेप्ट के साथ। मजा आएगा आपको आज वाली क्लास लेके। अगर आप सीए करना चाहते हैं और ca foundation में, अ, आप एनरोल करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं अनअकैडमी को। तो welcome Shivam हमारे चैनल पे। अ, अगर मैं आपसे पूछूं कि अनअकैडमी आपने ज्वाइन किया तो इसके पीछे कोई एक बड़ा कारण बता सकते हो कि अनअकैडमी आपने क्यों ज्वाइन किया?
पहले thank you sir, मुझे आपने इनवाइट किया। और अनअकैडमी ज्वाइन करने का मेरा मेन रीज़न ये था कि मुझे वहाँ पे एक तो टीचर का पढ़ाने का वे बहुत अच्छा लगा और वहाँ पे हमारे पास किसी हमें किसी एक टीचर पे डिपेंड कभी नहीं होना पड़ा कि अगर हमें उनके उनसे ही पढ़ना है तो उन्हीं से पढ़ना है। हमें अगर टीचर को स्विच करना पड़े, हमें किसी और टीचर से बैच अच्छा लगे पढ़ना, तो हम उनके पास जा सकते हैं पढ़ने के लिए।
कहने का मतलब ये है, ये बताना चाहते हैं जहां तक मैं समझ रहा हूं इनकी बात, और रियल ये फीचर बहुत बढ़िया है। यही वजह है कि मैं आपको अनअकैडमी, आ, आ, कह सकता हूं कि आप बड़े आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। तो, आ, अनअकैडमी में एक सबसे अच्छा फीचर क्या है, कोई टीचर का क्लास आपने ज्वाइन किया, उनका लेक्चर आपने पढ़ा, आपको लेक्चर पसंद नहीं आया, अ, वो हो सकता है कि कई बार ऐसा होता है कि वो आपको समझ में नहीं आ रहा हो, तो आप ऐसा कर सकते हैं कि आप किसी और, अ, अ, जो, अ, जो पढ़ा रहे हैं किसी और टीचर की क्लास में आप बैठ सकते हैं। कहने का मतलब ये है, आपको depreciation का चैप्टर पढ़ना है, आपको टीचर ए का पसंद नहीं है, आप बी से पढ़ सकते हैं, बी का पसंद नहीं है सी से पढ़ सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है और यही सबसे, अ, मजेदार बनाता है अनअकैडमी को ca foundation, इंटरमीडिएट और फाइनल के लिए। तो डाउट कैसे होता है?
सर डाउट का टीचर का एक तो आप क्लास अगर आप लाइव क्लास ज्वाइन करते हैं तो आप ऑन लाइव टीचर से बात करके चैट बॉक्स में, और अब न्यू फीचर ऐड हुआ था अनअकैडमी हम टीचर से ऑन माइक, हम सीधा क्लास ऑन लाइव क्लास में हम उनसे माइक पे भी बात कर सकते हैं।
हाँ, ये एक बहुत अच्छा फीचर है और आगे चल के आप मेरी भी क्लासेस अनअकैडमी पे देखेंगे ca foundation के लिए।
तो टीचर का पूरा सपोर्ट रहता है अनअकैडमी पे। कोई भी टीचर आपको कभी इस चीज़ के लिए मना नहीं करे कि हम आपके डाउट नहीं बताएंगे। तो बच्चे का इसमें क्या होता है, एक उनका बच्चों से मिलकर ग्रुप भी बन जाता है। जो हमारे सी एम एस में मेन दिक्कत हमारे पास बच्चे नहीं होते जिनसे हम डिस्कस कर पाए, तो यहाँ पे अनअकैडमी हमें एक ग्रुप से मिल जाता है। अगर टीचर बाई चांस हमें लेट रिप्लाई कर रहे हैं या वो कहीं बिजी है तो बाकी बच्चे हमारे डाउट्स के रिप्लाई कर देते हैं।
हाँ, ये एक अच्छी बात है कि कई बार ऐसा होता है कि टीचर कहीं बिजी हैं, एंगेज हैं, तो आपको एक ग्रुप मिलता है जिस ग्रुप में आप रह के बाकी बच्चे, let us suppose आपको कोई डाउट है तो आप उस ग्रुप में पोस्ट करते हैं और बाकी बच्चे भी उसका रिप्लाई कर सकते हैं, या टीचर, नो डाउट टीचर तो बाद में रिप्लाई करेंगे। तो ये एक अच्छा फीचर है। अगर आप ca foundation करना चाहते हैं तो अनअकैडमी एक बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। कल से अनअकैडमी पर ca foundation के लिए एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, जहां पर आपको बेस्ट फैकल्टी मिलती है अपनी क्लासेस को लेने के लिए।
बैच का नाम है Hustle with Yeshas। आपके लिए एक स्पेशल ऑफर है। जी हाँ, अगर आप VIJAY2022 ये कोड इस्तेमाल करते हैं तो आपको स्पेशल 20% का डिस्काउंट मिलेगा। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, अभी जाएं और ज्वाइन करें। 24 मंथ की subscription सिर्फ 825 रुपीज पर मंथ में मिलता है। ये रियली मजेदार है। इतनी कम फीस में आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट को तो शायद नहीं ज्वाइन कर पाएंगे। चलिए चलते हैं आज वाली क्लास में और अपनी स्क्रीन पे देखते हैं depreciation को बहुत ही आसान तरीके से। Megha Limited bought a machine for rupees 30,000 on 1st April 2018. One more machine was purchased 1st October 2018 costing 20,000. तो 18 और अक्टूबर में ही खरीदी है दो बार। तो ये 1/4/2018 को मशीनरी परचेज की 30,000 की, फिर ये अक्टूबर में दोबारा से 20,000 की परचेज की। आगे कहता है यहाँ पे कि a new machine for rupees 10,000 was added to the existing machinery 1 जुलाई 2019 को। तो ये देखो 1 जुलाई 2019 को फिर परचेज किया इसने। आगे कहता है यहाँ पे on 1 January 2020 one third of the machinery which was installed on 1 April 2018 was sold for rupees 3000 rupees. कहता है जो मशीन, मतलब इस पर्टिकुलर डेट को, इस सेंटेंस को दोबारा पढ़ो। कहता है कि 1 जनवरी 2020 को one third of the machinery which was installed on 1 April 2018, जो 1 अप्रैल 2018 को हमने मशीन परचेज की थी उसका वन थर्ड पार्ट हमने 3000 रुपए में बेच दिया, 3000 में बेच दिया 1 जनवरी 2018 को। 1 जनवरी ये रहा, हाँ 1 जनवरी 2018 नहीं, गलत बोल दिया क्या मैंने, 1 जनवरी 2020 को ये, ये 1 अप्रैल 2018 वाली जो मशीन थी 30,000 की, उसका वन थर्ड पार्ट मतलब 30,000 का वन थर्ड 10,000 वाला मशीन 3,000 में बेच दिया।
ट्वेंटी को एटीन
आगे कहता है कि मशीनरी अकाउंट आपको बनाना है, the rate of the depreciation is 10% on reducing balance method और अकाउंट क्लोज होगा दिसंबर में। अच्छा बता दिया तो फिर तो भैया फिर उसी के अकॉर्डिंग लेके चलोगे, नहीं बताता तो आप अपने हिसाब से लेके चलते। तो अकाउंट क्लोज जो है 31 दिसंबर को है, तो पहला जो पहला ये बनेगा वो 1 अप्रैल 2018 से 31/12/2018 ये पहला साल होगा। फिर 1 जनवरी से दिसंबर तक 2019 और जनवरी से दिसंबर तक 2020। अब ये क्वेश्चन मैं आपको अभी करके दिखा रहा हूं क्योंकि इस क्वेश्चन में वैसे तो कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत लगती है, समझ नहीं आता कि करना कैसे है, तो कर रहे हैं हम। ये मैंने फॉर्मेट प्रिपेयर कर लिया है और यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है इसमें मशीनरी गिवन है, तो हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे मशीनरी अकाउंट।
डेट क्वेश्चन में गिवन है one four two thousand eighteen, thirty thousand rupees की मशीन खरीदी है। ध्यान से देखना जो बता रहा हूं मैं। वन फोर टू थाउजेंड एटीन को टू
बैंक अकाउंट
बैंक अकाउंट से थर्टी थाउजेंड रुपीज। अब जब मुझे पहले से ही पता है कि इसका एक पार्ट उठा के बाद में बेच दिया दस हजार रुपये वाला, तो अगर दस हजार रुपये वाला पार्ट बेच दिया तो इसका मतलब जो बैलेंस बचेगा वो ट्वेंटी का बचेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको यहीं पे ब्रेक कर लेंगे। अगर आप चाहते हो कि क्वेश्चन आपके लिए इजी हो जाए फ्यूचर में जितने भी क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को समझ लिया ना, ये मास्टर क्वेश्चन है, तो इसके बाद किसी भी तरीके के क्वेश्चन को आप करने के लिए एबल हो जाओगे। रिकमेंड करता हूं कि ये जो नीचे की कैलकुलेशन है उसको पेंसिल से लिखो, बाद में इसको मिटा देना, क्योंकि क्या है ना, कुछ एग्जामिनर बोलते हैं कि आपको पहले से पता है कि मशीन बेच देगा तो उसको आप पहले से ही कैलकुलेट करना चाहते हो, तो हम नहीं चाहते कि आप, अ, कोई आर्गुमेंट में पढ़ो। तो बेहतर है कि इसको, ये जो नीचे वाली कैलकुलेशन है इसको आपको पेंसिल से लिखना है। किससे लिखना है? हल्के पेंसिल से। उसकी कैलकुलेशन दिखाऊंगा कितना आसान हो जाएगा जब देखोगे तो। फिर इस साल 2018 में ही, क्योंकि हमारा अकाउंट जो है वो इकतीस बारह दो हज़ार अठारह को खत्म है, तो एक चार दो हज़ार अठारह को फिर ट्वेंटी थाउजेंड की मशीन खरीदी है उसने, एक चार दो हज़ार अठारह को, नहीं एक चार नहीं सॉरी एक दस,
दस।
तो यहां पे लिखेंगे टू बैंक अकाउंट से ट्वेंटी थाउजेंड। अब क्या करना है वो ध्यान से देखना। मुझे ये पता है कि भाई इस पे depreciation लगेगा तो, और कौन सी डेट को लगेगा, thirty first twelve two thousand eighteen को। तो बाय depreciation अकाउंट से मैं क्या करूंगा, नामकरण कर दूंगा।
Depreciation account
जो फर्स्ट का ए पार्ट है ये ट्वेंटी थाउजेंड है और रेट ऑफ depreciation टेन परसेंट दे रखा है। मेथड कहां गया भाई, method
reducing
reducing balance method, मतलब डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड से आपको लगाना है।
balance
तो ट्वेंटी थाउजेंड का
five ten
टेन परसेंट और कितने महीने के लिए, नौ महीने के लिए। सर क्या बता रहे हो आप, ये नाइन मंथ की कैलकुलेशन करनी है? हाँ, नाइन मंथ की कैलकुलेशन करनी है। अगर आप ग्रेजुएशन या सीए के स्टूडेंट हो या सीएस के स्टूडेंट हो या एमबीए में हो या बीबीए में हो, तो जनरली ये कैलकुलेटर इस तरीके का अलाउड होता है, आप उसको यूज कर सकते हो। ट्वेंटी थाउजेंड का ten percent into nine divide twelve, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। तो पंद्रह सौ रुपये इस पे depreciation है। जो फर्स्ट का बी पार्ट है ये टेन थाउजेंड की मशीन है, दस परसेंट, कितना परसेंट जी,
दस परसेंट
into nine by twelve, तो दस हज़ार का दस परसेंट नाइन मंथ के लिए तो सेवन फिफ्टी आ जाएगा। और जो सेकंड मशीन आपने ये वाली बीस हज़ार की खरीदी है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीने, दस परसेंट
तीन महीने।
तीन महीने के लिए, तो ट्वेंटी थाउजेंड का दस परसेंट तीन महीने के लिए जब कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा कितना, पाँच सौ। समझ गए? सब पे depreciation अलग अलग निकालना है। अब शुरू में क्या होता है कि आप में से बहुत से बच्चे क्या करते हैं, काम आसान करने के चक्कर में एक साथ ही लगा दिया, बाद में फिर जब बेचने की बारी आती है तो सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि अब क्या करें, तो वो नहीं करना। बाय
Balance CD.
Balance CD. अब गौर से देखना जो बता रहा हूं, ये बीस हजार की मशीन है, पंद्रह सौ रुपये depreciation लग गया, तो क्या ये एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का बचेगा?
Yes sir.
Ten thousand का है, सेवन फिफ्टी लग गया तो नाइन टू फाइव जीरो का बचेगा। ये ट्वेंटी थाउजेंड का है, फाइव हंड्रेड लग गया तो नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आएगा। आप सबका टोटल करोगे eighteen thousand five hundred, nine two five zero और नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो ये आएगा कुछ four seven two five zero.
Yes sir.
Total यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड आएगा। इसका टोटल आप कर लेना फिफ्टीन हंड्रेड, seven fifty और फाइव हंड्रेड, तो ये आएगा two seven five zero.
Two seven two seven five
वैसे एक राज की बात बताऊं, ये फिफ्टी थाउजेंड में से टू सेवन फाइव जीरो माइनस करोगे, टू सेवन फाइव जीरो, तो फोर्टी सेवन थाउजेंड टू फिफ्टी आएगा। वैसे ये बैलेंस ही फिगर है, लेकिन हमने इसकी टोटल करके भी कैलकुलेशन निकाल ली। पहले साल इस तरीके से चलेंगे। डन। चलो इसके बाद जो नेक्स्ट ईयर की कैलकुलेशन है, सेम यहीं पे हम लोग क्या करने वाले हैं, देखो ये हमारे पास आ गया एक एक दो हजार उन्नीस को to
yes sir. To balance
balance B D forty seven thousand two fifty, ये एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की पहली है, नाइन टू फाइव जीरो की दूसरी है एंड नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
B D two hundred fifty.
Done. अब यहाँ पे thirty first twelve two thousand nineteen को जब depreciation लगाओगे तो इससे बीच में देखो कुछ खरीदा है, हाँ वन सेवन टू थाउजेंड नाइनटीन को दस हजार की एक मशीन खरीदी है, वन सेवन टू थाउजेंड नाइनटीन को खरीदी है, कितने की? दस हजार की।
दस हज़ार।
ओके, Depreciation लगाओगे तो बाय
Yes sir.
Account
depreciation अकाउंट से अलग-अलग। जो पहले का ए पार्ट है 18,500 का 10%, 1850।
A ten percent eight five zero
जो पहले का बी पार्ट है 9250 का 10%, 925।
ten percent nine two five
जो सेकंड मशीन है 19,500 का 10%, 1950। और जो थर्ड मशीन है जो अभी अभी खरीदी है 10,000 का 10% कितने महीने के लिए?
छः महीने।
6 महीने के लिए 500। कोई डाउट?
No sir.
उसके बाद हम लोग यहाँ पे बैलेंस निकालेंगे बाय बैलेंस CD.
S C
18,500 का ये मशीन है जिसमें से 1850 माइनस करना है, 18,500 माइनस 1850 तो ये आएगा 16,650। 9250 इसमें से 925 की मशीन माइनस कर दो तो 8325 आएगा, 8325।
five plus
फिर 19,500 की मशीन है, इसमें से, अ, वही सेम माइनस करो, कितना 19,500 में से 1950, तो ये आएगा 17,550 प्लस ये जो 10,000 है इसमें से अगर ये मशीन 500, अ, का जो depreciation लगा है इस मशीन पे वो माइनस करोगे तो 9,500 कितना आएगा जी, 9,500।
nine thousand five hundred nine thousand five
तो 16,650 प्लस 8325, 8325 प्लस 17,550 प्लस 9,500। आप कैलकुलेट करोगे, इसका टोटल तो आपको बाहर लिखना है, वैसे कैलकुलेट करके 52,025 आएगा। ये आ रहा है 57,250, 57,250। इसका टोटल मैं कर देता हूँ 1850, 925, 1950 और 500। ये depreciation आएगा 5225, ओके। और 57,250 में से ये माइनस करोगे तो ये बैलेंस से फिगर आएगा। बट ये कैलकुलेशन मेरे लिए बहुत, अ, बड़ी कैलकुलेशन है और ये बहुत सारी कैलकुलेशन मेरी आसान कर देगा आगे चल के। बहुत सारे बच्चे ये कैलकुलेट करते नहीं हैं तो बाद में फिर सरदर्द होता है, क्योंकि कैलकुलेशन करते वक्त ऐसा लगता है कि सर क्या हो गया ये।
समझे?
Yes sir.
Now 52,025 rupees की ये वैल्यू है, इसको अगले साल पे लेके चलते हैं, नेक्स्ट ईयर की कैलकुलेशन पे। तो ये लो, ये हटाओ, ये हटाओ, ये सेम है, और बाई की जगह क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा, और बीडी की जगह क्या आ जाएगा, सी, सॉरी बीडी आएगा सीडी की जगह।
Two. C.
वन वन ट्वेंटी को।
One twenty.
इस साल कुछ हुआ है चेक करो, वन वन ट्वेंटी को बेचा है इसने सेम एक इसी डेट को, और कुछ हुआ है नहीं हुआ।
Yes sir.
तो इस पर्टिकुलर डेट को अगर बेच दिया, ध्यान से देखना भाई, सारे राज की बात यही है पे है, बाय
Balance
बैंक अकाउंट से कितने का बेचा बोलो, 3000 का बेचा।
तीन हजार।
अब जिसको भी हम बेच रहे हैं, यहां पे हमने इसका 1/3 पार्ट बेचा है वन वन ट्वेंटी को। तो जिस साल भी हम बेच रहे हैं, दोबारा मेरी बात सुनना, जिस साल भी हम बेच रहे हैं उस साल के ओपनिंग डेट को ध्यान में रखना है। यहां पे लिख रहे हैं calculation of,
Profit and loss
calculation of profit
and loss account
और loss
on sale
on sale of
machine.
Machinery. जिस साल भी हम बेच रहे हैं उस साल के ओपनिंग डेट को हम लिखेंगे
Value of machinery
value of machinery. कौन सी वाली मशीन बेच रहे हैं, मतलब ये 8325, तो हम क्या लिखेंगे यहां पे 8325, समझे?
eight three two five. Yes sir.
कोई depreciation है, लगेगा नहीं इसमें depreciation.
Yes sir.
क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि उसी डेट को बेच रहे हैं हम, वन वन ट्वेंटी को ही बेच रहे हैं। लेकिन अगर वन वन ट्वेंटी को नहीं बेचते, किसी और डेट को बेचते, तो उतने टाइम का depreciation लगता। समझ गए? यहां से लेके यहां तक का जो गैप है उस गैप का depreciation लगता, लेकिन है नहीं यहां पे कोई भी गैप, सेम डेट को ही बेचा, तो वैल्यू ऑफ मशीनरी कितना आता,
Two five.
8325। सेल कितने में कर दिया हमने,
तीन हजार।
3000 में इसको बेच दिया, और जो 3000 में बेचा है माइनस करके आ गया 5325, ये आ गया लॉस।
Five three two
अगर आप ये कैलकुलेशन ऐसे नहीं करते तो फिर कैसे करते वो बताता हूं। वैसे तो ये हो गया क्वेश्चन, लेकिन अगर आप ये कहानी इस तरीके से कैलकुलेट करके नहीं लेके आते जो मैंने बताया, तो फिर दूसरा तरीका क्या है वो मैं बता रहा हूं आपको इसी क्वेश्चन के लिए। फिर जिस मतलब जो ये मशीन जब से आई है तब से आपको कैलकुलेशन करनी पड़ती, मतलब, मतलब ये कि हम क्या करते, 1/4/2018 को मशीन खरीदी थी थर्टी थाउजेंड की, इसका वन थर्ड पार्ट तो कितना आता दस हजार।
दस हजार। दस हजार।
साल कब खत्म होगा हमारा, 31/12/2018 को, तो ये दस हजार का दस परसेंट और नौ महीने के लिए depreciation लगाते, जो मैंने यहाँ पे अपने इसमें ही कर लिया सेवन फिफ्टी का, तो आप यहाँ पे सेवन फिफ्टी माइनस करते, समझे।
इकतीस बारह अठारह। Yes sir.
और ऐसा करके क्या होता कि ये आता Nine to five zero इस डेट की वैल्यू, तो वो हमने यहाँ पे देखो, यहाँ पे नाइन टू फाइव जीरो इकतीस बारह दो हज़ार अठारह की वैल्यू हमने यहाँ निकाल के रखी हुई थी।
Nine twenty five.
अब फिर depreciation लगाते तुम नाइन टू फाइव जीरो का टेन परसेंट, नाइन ट्वेंटी फाइव, ओहो ये तो नाराज हो रहा है, ये लो भाई, अच्छा हटाना ही पड़ेगा इसको, ये लो नाइन टू नाइन ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे लिखते एक एक दो हज़ार, ये इकतीस बारह, ये डेट यहाँ पे नहीं लिखना चाहिए था। अगला दिन एक एक दो हज़ार उन्नीस, फिर इकतीस बारह दो हज़ार उन्नीस को depreciation लगाते, तो एक एक दो हज़ार बीस को ये जो हमने इस साल नाइन ट्वेंटी फाइव लगा के एट थ्री टू फाइव किया हमने, वो eight three to Five आता और ये आ गया Value of machinery.
बारह उन्नीस। Two five. Value of machinery.
लेकिन ये जो इतनी कैलकुलेशन है ये दिमाग खराब कर देती है कई बार बच्चों का, वो समझ नहीं पाते कई बार। तो ये कैलकुलेशन तुम्हें तो करके लाना ही पड़ेगा, जिस साल भी हम मशीन बेच रहे हैं उस साल के ओपनिंग में। वो सब हमने अपने क्वेश्चन के अंदर ही कर लिया। अब जो ये तामझाम किया है अभी तुमने, ये सेम तामझाम वापस से यहाँ पे करना है जो पहले मैं कर चुका हूं। क्या समझे? पीछे यही तो किया है मैंने,
Yes sir.
ये देखो <coughs> सॉरी, इकतीस बारह, नहीं नहीं इकतीस बारह नहीं, जिस डेट को बेच रहे हैं वो उस डेट की, वैसे तुक्के की बात है कि सेम ही डेट है तो इसलिए यहाँ पे depreciation लगा नहीं और ये लॉस आ गया। लेकिन मेरी कैलकुलेशन इतनी आसान हो गई और ये ऊपर की चीज़ों से आ, मतलब मैं बच गया, समझे? तो आगे के जितने भी क्वेश्चन है आप इस तरीके से करोगे तो बहुत सारी चीज़ें आसान सी हो जाएंगी आपके लिए।
Yes sir.
वैसे मैं प्रेफर करता हूँ ये वाला, थ्री थाउजेंड रुपीज़ में सेल किया और five three to five depreciation
By depreciation account.
है नहीं, by profit and loss account से loss five three two five, five three two five का क्या हो गया हमारे पास, लॉस हो गया।
Five three two
अब आपकी मर्जी है, इच्छा है, ये वाली मशीन तो हमारी अलविदा हो गई, ये जो पार्ट है ना ये, ये अलविदा हो गया, अब नहीं बचा। अब इसको छोड़ के जो बचा है उस पर आपको depreciation लगाना है। तो आपकी इच्छा है आप अलग-अलग लगाना चाहो क्योंकि इस साल खत्म हो गया। यहां पे लिखेंगे हम लोग बाय, बाय depreciation अकाउंट से इकतीस बारह दो हज़ार बीस को, तो लगा लो, अलग अलग लगा लो, जब अलग अलग लगा रहे हैं तो फर्स्ट के ए पार्ट पे सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी का
Ten percent.
टेन परसेंट वन सिक्स सिक्स फाइव आएगा। सेकेंड मशीन जो हमारे पास बची है seventeen thousand five five zero की, इसका अगर टेन परसेंट लगाओगे तो वन सेवन फाइव फाइव आएगा, ठीक है। इस तरीके से कैलकुलेट करेंगे हम लोग। और आ, ये थर्ड मशीन नाइन फाइव डबल जीरो का टेन परसेंट नाइन फिफ्टी, one six six five plus one seven double five plus nine fifty, ये आ गया फोर थ्री सेवन जीरो। और जो बचेगा बाय
C
बैलेंस सीडी, तो ये फिफ्टी टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव में से
Three.
52,000, 52,025 में से माइनस कहाँ के 52,025 में से माइनस करो 3,000, माइनस करो 5325, माइनस 4370, तो ये जो आंसर आएगा 39,330, ये हमारा बैलेंस सीडी है, यही आ रहा है।
Three nine. Yes sir.
तो इस तरीके से जब आप कैलकुलेशन करोगे तो क्वेश्चन, मतलब कोई भी क्वेश्चन आपके लिए आसान हो जाएगा। आप कुछ बच्चे मुझे कहते हैं कि सर ये आपने बोला पेंसिल से लिखने, अब कोई टीचर को दिक्कत हो, कोई परेशानी हो, देखो पेंसिल से लिख दो और उसको रहने दो, मिटाने उटाने की जरूरत नहीं है। अब कुछ टीचर जो है वो आर्गुमेंट करते हैं कि आपको कैसे पता कि आगे चल के हम ये मशीन सेल करेंगे, तो आपने अकाउंट ऐसे बनाया। चलो मैं उसका आर्गुमेंट का जवाब देता हूं, because I am a lawyer also. तो जो प्रैक्टिकल अकाउंटिंग होती है ना किसी भी बिजनेस में, अगर मान लो कोई कैलकुलेशन होती है तो उसको पहले पेपर पे बनाया जाता है, फिर अकाउंटिंग में चढ़ाया जाता है, रफ वर्क किया जाता है पहले उसका, फिर उसको फाइनली चढ़ाया जाता है। खैर, जब आप ज्वाइन करोगे किसी भी, अ, कंपनी में तो उसकी कैलकुलेशन आप उस समय करोगे जब आपने ज्वाइन किया है, जिस साल बेच रहे हैं। अगर आप अकाउंटेंट हो तो उसकी कैलकुलेशन आप कर लोगे। अभी आप चीजों को सीख रहे हो, ठीक है, तो चीजों को इतना कॉम्प्लिकेटेड बनाने की जरूरत नहीं है। अब यहां पे कई बार क्या होता है कि बच्चों को कैलकुलेशन करना, देख रहे हो कितना लंबा चौड़ा कैलकुलेशन हो गया, और फिर ऐसा लगता है कि पता नहीं क्या है, ठीक है। तो कोई ऐसा काटता नहीं है, जो समझदार है उनको पता है कि हाँ ये कैलकुलेशन हम अंदर कर सकते हैं। बहुत सारे ऑथर जो बुक के राइटर्स हैं वो अंदर ही कैलकुलेशन करके दिखाते हैं, वो बाहर नहीं दिखाते। बाकी आपकी इच्छा है आप कैसे मानना चाहो। मैंने दोनों तरीके बता दिए, आप चाहो तो बड़े वाले तरीके से करना चाहो तो वैसे कर सकते हो, फिर ये ब्रेक कर करके दिखाने की जरूरत नहीं है, एक ही साथ लिखो और बाद में कैलकुलेशन कर लो, मर्जी है तुम्हारी, ठीक है। कुछ बच्चे कहते हैं सर ये अलग-अलग लिखने में भी तो टाइम लगता है। टाइम तो लगता है लेकिन इजी कितना हो जाता है, बाकी आपकी इच्छा है, ठीक है। आपको घर से क्या करना है, 1 से लेके 5 तक के क्वेश्चन ऑलरेडी दे रखे थे मैंने, आपको 6 से 10 तक के क्वेश्चन ट्राई करने हैं, ठीक। इतने क्वेश्चन कर लो, फिर अगली क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए all the best, take care, जय हिंद, जय भारत। उम्मीद करता हूं आज वाली जो वीडियो है आपको बहुत मजा आया होगा। फिर रिमाइंड करा दूं, अनअकैडमी को ज्वाइन करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सिर्फ 825 रुपए पर मंथ या इससे भी कम है, क्योंकि आप अगर डिस्काउंट कोड अप्लाई करेंगे तो इससे भी कम फीस में आप ये सभी सब्जेक्ट की जो क्लासेस हैं वो ले सकते हैं। मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।